तो अभी हम बैठे हुए हैं कोर्ट के अंदर मतलब कोर्ट के अंदर नहीं, कचहरी के अंदर, और यहाँ पे कुछ कल एज यूजुअल जो हमेशा होते आया है ना कोर्ट में, जो हाई कोर्ट में भी हुआ, तीन बार मेडिएशन मेडिएशन फेल और कल भी मेडिएशन ही हुआ कोर्ट में। मेंटली बहुत सुकून है, बहुत सुकून है। और एक ऐसा इंसान जो मेरे लाइफ में था।
मम्मा चल, चलो नाली भी तो बात में करना पहले हमको चलाओ तब करना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है संजीत कुमार कुशवाहा की तरफ़ से। संजीत जी पूछते हैं जस्ट आस्किंग विथ रिस्पेक्ट एक आदमी गलत होता है तो सब गलत नहीं होते। आप लाइफ टाइम अकेले कैसे रहोगे? Hey guys good morning welcome back to this new video उम्मीद है सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। हम भी ठीक ठाक है क्योंकि मेरे साथ आप लोग जैसे बहुत अच्छे अच्छे सपोर्टर्स हैं और ऊपर वाले का आशीर्वाद है तो सब कुछ अभी तक बढ़िया बढ़िया है। तो गाइज़ आज ना कोर्ट में डेट है और हम अभी रेडी हो गए हैं और आज मौली को भी रेडी कर दिया क्योंकि इसको ना पापा से मिलने जाना था। तो यहाँ पे भी रेडी है। मौली देखना भींगे नहीं तुम्हारा वहाँ पे पानी गिरा हुआ है ठीक है? सॉक्स भींगे नहीं ठीक है? तो अभी निकल रहा है कोर्ट और थोड़ा लेट हो गया है देखते हैं क्या होता है वहाँ पे आकर के बताते हैं। तो अभी हम और मौली निकल गए हैं आज हम मौली को भी ले लिए साथ में। हाँ। तो अभी हम बैठे हुए हैं कोर्ट के अंदर मतलब कोर्ट के अंदर नहीं कचहरी के अंदर और यहाँ पे कुछ कुछ प्रोसेस मतलब वो कुछ टाइपिंग वगैरह कुछ कराना था एक एप्लीकेशन के लिए तो वो यहाँ पे हो रहा है और भीड़ देखिए। पता है यार यहाँ पे ना आने का मन नहीं करता हमको लगता है यहाँ से कब हम छुट्टी पा ले एकदम भी मन नहीं करता है लेकिन मजबूरी है। अब यहाँ से करा करके और जाते हैं कोर्ट कोर्ट के अंदर क्या होता है जा रहे घर उसके बाद बताएँगे। तो अभी पता है क्या हुआ, मौली को ना घर से खाना खिला रहे थे, मौली खाई नहीं, ठीक है, रोटी वोटी हम खिला रहे थे लेकिन ये खाई नहीं। और अभी यहाँ कोर्ट आकर के इसको भूख लग गया तो इसके लिए अभी मंगाया है कचौड़ी कि तुम खा लो, और इसको हम खिला दे रहे हैं कि खा लो, इसको भूख लग गया था बहुत ज़ोर से। अब इसको यहाँ पे खिला करके ये कोर्ट के अंदर ही है एक रेस्टोरेंट रेस्टोरेंट नहीं है, ऐसे ढाबा जैसा है जहाँ पे कुछ कुछ मिलता है कचौड़ी वगैरह, खिला करके और मौली को निकल रहे हैं यहाँ से, ठीक है ना। तो अभी जस्ट हम आए कोर्ट से और कोर्ट से आते के साथ हमको कुछ अच्छा अच्छा खाने को मिल गया। ये देखिए, ये मेरा पता है फेवरेट है, इस ये इसको ना शायद ही हम कभी छोड़ पाएंगे। इस समोसा मेरा फेवरेट है, शुरू से हमको समोसा इतना पसंद है, इतना पसंद है ना, ये मीठा वाला समोसा और ये नमकीन वाला समोसा। अभी दोनों बैठ के तो सबसे पहले हम खाएंगे। और कोर्ट में क्या हुआ खाने के बाद बताते हैं, आप लोगों को सुन के भी हंसी आएगा, मतलब कुछ ऐसा इंटरेस्टिंग हुआ। हम तो हम भी माइंड मेकअप किए ही हुए हैं कि अब आगे करना क्या है, तो ज़्यादा लोड वोड नहीं लेते हैं हम भी, पूरा एकदम रेडी है हम कि हाँ ठीक है अब हो ही जाना चाहिए बस। तो पहले खा लेते हैं उसके बाद बताते हैं।
हे गाइस गुड मॉर्निंग तो आज है नेक्स्ट डे और कल कोर्ट से आकर के हम एकदम इतना गंदा वाला नींद, पता नहीं क्यों आजकल हमको इतना नींद आ रहा है ना, बहुत एकदम गंदा वाला नींद, हम सो गए और फिर हम कल कुछ भी नहीं किए। कल एज़ यूजुअल जो हमेशा होते आया है ना कोर्ट में, जो हाई कोर्ट में भी हुआ, तीन बार मेडिएशन मेडिएशन फेल और कल भी मेडिएशन ही हुआ कोर्ट में, क्योंकि मेंटेनेंस का केस था और मेंटेनेंस में भी अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है, कुछ भी अलाउ नहीं हुआ है। तो आ, कल फ़र्स्ट मेडिएशन था मेंटेनेंस का तो वो फेल हो गया और आज फिर एक डेट मिला है मेडिएशन का, आज है बारह दिसंबर, तो वो भी फेल होगा। हाँ वो तुमको पता ही है, बहुत अच्छे से फेल ही होगा। तो अच्छा है ना, हम तो भाई, हम तो बोल भी, हम तो कई बार बोले कि हम सेटलमेंट के लिए रेडी है, केस मुकदमा में क्यों फंसना है, आप भी देख लीजिए, आपको रहना नहीं है साथ में तो फिर वन टाइम सेटलमेंट करके हट जाना ज़्यादा बेटर ऑप्शन है। लेकिन पता नहीं उनके दिमाग में क्या है, भगवान जाने, हमको भी नहीं कुछ समझ में आता है। तो बस यही हुआ गाइज़। और मौली को मिलना था तो मौली को मिला दिया, वो मिल ली थोड़ा सा। फिर आते वक्त पूरा भजन कीर्तन कर रही थी, पापा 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 पापा, ये वो ये वो, पूरा। हम बोले चलो ठीक है बेटा आप चुप हो जाओ, इतना हुआ। उसके बाद अभी तो हम नहा वहा करके बैठे हुए हैं छत पे, फिर थोड़े देर के बाद निकलेंगे कोर्ट। और कुछ क्वेश्चंस था, कुछ इंस्टाग्राम पे हम एक क्वेश्चन का वो किए थे, पोस्ट डाले थे, तो कुछ उसमें से क्वेश्चन आया है जिसका आंसर हम अभी नहीं करेंगे, हम कोर्ट से आएंगे तब करके और फिर वीडियो को एंड करेंगे। तो फ़िलहाल तो हम जा रहे कोर्ट और देखते हैं क्या होता है वहाँ पे। तो गाइस अभी जस्ट हम आए फिर कोर्ट से और हम छत पे आके बैठे हुए धूप में। धूप में थोड़ा अच्छा भी लग रहा है, पीछे बैक में धूप लग रहा है तो। और सेकेंड मेडिएशन भी फेल हुआ। मेडिएशन तो फेल होना ही है, वो हमको भी पता है, ये बिना मतलब का बस बात खींचा जा रहा है। और सामने वाला बंदा इसलिए डाइवोर्स नहीं दे रहा है क्योंकि उसको एलिमनी देना पड़ेगा इसीलिए, नहीं तो वो कितना दिन कितना दिन ऐसे चलेगा। और हमको लटका के तो कुछ फ़ायदा है नहीं, आप खुद लटके हुए हो तो आप अपना देखो। खैर इस बात को अभी यहीं रहने देते हैं। कोर्ट कचहरी में कुछ वैसा बहुत ख़ास होता जाता नहीं है क्योंकि हम भी पिछले ढाई साल से भाग दौड़ के देख रहे हैं, कुछ नहीं हुआ है। फ़िलहाल तो कुछ क्वेश्चंस आया था मेरे पास, तो उसका हम आंसर करते हैं और मज़ा आएगा आंसर आप लोग को सुन के भी और क्वेश्चन हमको पढ़ के भी। तो शुरू करते हैं अभी।
तो इस फ़र्स्ट जो पहला जो क्वेश्चन आया है, वो क्वेश्चन नहीं है, वो डायरेक्ट हमको सलाह ही दे दिया है। ये है at the rate Ratu nine six three two के तरफ़ से कि दीदी, आप यूपीएससी की प्रिपरेशन शुरू कर दो और उसकी औकात दिखा दो। <laughs> भाई साहब, एक बात बता दे कि यूपीएससी का प्रिपरेशन जो होता है ना, वो दूसरे का औकात मतलब दूसरे को औकात दिखाने के लिए नहीं होता है, खुद का औकात देखने के लिए होता है। सच सच बताए तो हम, क्योंकि ये एक ऐसा एग्ज़ाम है जहाँ पे आप किसी को वो प्यार मोहब्बत वाला सीन नहीं कि अरे वो हमको धोखा दे दिया तो यूपीएससी का प्रिपरेशन करके उसको हम ये कर दे, उसको औकात दिखा दे, ये वो, ऐसा कुछ नहीं होता है। जब तक आपका यहाँ से मन नहीं करेगा ना कि हमको ये एग्ज़ाम क्लियर करना है, तब तक आप इसको नहीं कर पाइएगा। किसी के प्रेशर में आके तो बिल्कुल नहीं कर पाइएगा। तो ऐसा कुछ नहीं है। और अभी मेरे लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है अपना फैमिली देखना। तो थोड़ा हम अगर स्टेबल और अच्छे से हो जाते फाइनेंशियली वगैरह भी तो हम सोच सकते थे लेकिन अभी तो बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। लेकिन आगे का देखा जाएगा आगे क्या होता है, हो सकता है। तो thank you. और नेक्स्ट क्वेश्चन है यूनिक मोदी ज़ीरो सेवन की तरफ़ से कि ये लिखते हैं, इतना दुख तकलीफ़ के बाद भी कैसे खुश रह लेते हो दीदी आप, एंड ऐसे ही रहिए हमेशा। तो सबसे पहले तो thank you so much आपका कि आप विश किए हैं मेरे लिए कि हम हमेशा ऐसे ही खुश रहे। और जो ये आप लिखे हैं ना कि इतने दुख तकलीफ़ के बाद भी खुश कैसे रह लेते हो, तो खुश रहना और दुखी रहना ये एक ऑप्शन है, एक चॉइस है आपका। अभी हम चाहते तो मेरे पास दुखी रहने का बहुत रीज़न है कि हम दुखी रहे, और मेरे पास खुश रहने का भी रीज़न है कि हमको अपने बच्चे के लिए, खुद के लिए, अपने फैमिली के लिए खुश रहना है। तो बस इसी में खुश रहने का कोशिश करते हैं और खुश रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी किड्स एराज के तरफ़ से, आपका क्या इनकम है? तो मेरा इनकम मेरा इनकम इतना है ना जिससे कि हम अपना फैमिली आराम से चला लेते हैं। मतलब मम्मी पापा, बेटी, बहन, अपना घर हम देख पा रहे हैं, उतना मेरा इनकम हो जाता है। क्वेश्चन है Irshad eight seven five seven double eight के तरफ़ से कि आप कुछ अलग दिखाओ, हस्बैंड के अलावा कुछ और अलग करो। तो इरशाद जी एक बात बताए कि मेरा जो भी कंटेंट है वो कुछ स्क्रिप्टेड नहीं है, मेरा डेली लाइफ, डेली का ब्लॉगिंग है, तो जो होता है हम दिखा देते हैं। लेकिन ये हम सोचे हुए हैं कि एक बार हम डाइवोर्स का वेट कर रहे थे, मेरा डाइवोर्स जब भी हो जाए तो हम फटाफट से अपना कंटेंट भी चेंज करें और हम खुद को भी थोड़ा कुछ हद तक चेंज करना चाहते हैं। तो कंटेंट तो डेफिनेटली चेंज होगा, क्योंकि हम बहुत जल्द ट्रैवल, मतलब हमको ट्रैवल करने में बहुत इंटरेस्ट है कि हम थोड़ा इधर जाए उधर जाए, एक जगह रहने वाला नहीं हो पाएगा मेरे से। तो हाँ, कंटेंट भी चेंज होगा बहुत जल्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है I am Pavneet की तरफ से, पवनीत जी की तरफ से कि ये लिखते हैं, जो आपने सीखा उसके अकॉर्डिंग क्या सजेशन देना चाहेंगे आप सबको? आ, पहले की और अब की लाइफ में डिफरेंस बताइए और एक्सपीरियंस शेयर कीजिए अपना और अपने लाइफ में मतलब आपके लाइफ में क्या क्या चेंजेस हुआ ये जानना चाहते हैं पवनीत जी का ये क्वेश्चन है। स्क्रीनशॉट हम यहाँ मेंशन कर रहे हैं। मेरा जो पहले का लाइफ था ना पवनीत जी वो हम मेंटली बहुत वीक हो गए थे बहुत वीक क्योंकि हम डिप्रेशन में थे। यहाँ पे सबको लगभग लगभग पता है ये चीज़। और अभी का ये है ना कि आ, मेरे पास लग्जरियस कार नहीं है बहुत आलीशान घर बंगला महल नहीं है। मिडिल क्लास बोल सकते हैं लेकिन यहाँ से मेंटली बहुत सुकून है बहुत सुकून है। और एक ऐसा इंसान जो मेरे लाइफ में था उनसे रिलेटेड अगर हम अपने एक्सपीरियंस शेयर करें ना तो हम मतलब मेरे दिल से हम ये जानते हैं कि वो बंदा मेरा नहीं था। नहीं, दिमाग से हमको पता है कि वो बंदा मेरा नहीं था। और दिल कहता है कि शायद सब ठीक हो जाता, लेकिन वो पॉसिबल नहीं है। और दिमाग कहता है कि नहीं, उस रिलेशनशिप में बहुत झेली हो तुम, बहुत झेली हो, बहुत मतलब बहुत। क्योंकि हमको अब ऐसा लगता है कि जिसको हम खोए, जो मेरे लाइफ से गया, वो वो इंसान किसी ऐसी लड़की को खोया है ना, जो सिर्फ़ और सिर्फ़ उसकी थी। और हम ऐसे लड़के को खोए हैं, जो जो लड़का मेरा कभी नहीं था, कभी भी नहीं था, शुरू से लेकर लास्ट तक नहीं था। तो इस बात को लेकर के हम थोड़ा सा निश्चिंत रहते हैं कि चलो, जो हुआ अच्छा हुआ, ऊपर वाले के मर्ज़ी से हुआ, ऊपर वाले के मर्ज़ी से हुआ तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। ये था। और अब का लाइफ मेरा बहुत टेंशन फ्री वाला है, निश्चिंत वाला है, मस्त अपना लाइफ हम इंजॉय करते हैं। जहाँ जाना है, जिससे बात करना है, घूमना फिरना, बच्चे को, मम्मी पापा सबको तो ये एकदम सुकून वाला लाइफ है। और आगे और सब बहुत भी बढ़िया होगा, बहुत बढ़िया होगा। और पवनीत जी का ये क्वेश्चन था कि आपने जो सीखा उसके अकॉर्डिंग क्या सजेस्ट करना चाहेंगे आप सबको? तो मेरा सजेशन यहाँ पे सबको यही होगा ना, लाइफ में फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। प्यार, मोहब्बत और रिश्ता, नाता ये सबको साइड में रख के अब आप कम से कम इतना कमाना आपको आना चाहिए जिससे कि आप अपना लाइफ अच्छे से स्पेंड कर सके और आपके साथ जो, आपके साथ जो जुड़े लोग हैं उनका भी आप देखभाल कर सके, जैसे आपके पेरेंट्स, ये सारा कुछ। तो हाँ, सबसे पहले आता है आपका फाइनेंशियल स्टेबिलिटी, स्टेबल होना आपको आपके लाइफ में, और किसी पे डिपेंडेंट ना होना, और अपने दिल को थोड़ा सा स्ट्रांग बना के रखना, ये कोई आए, कोई जाए, उससे आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। मतलब अपना खुशी का चाबी आप किसी और के हाथ में न दें, ऐसा होना चाहिए। और यही हम सीखे अपने लाइफ में कि अब बस बहुत हुआ, अब हम खुद के साथ मतलब इंसान को खुद के साथ खुश रहना आना चाहिए यार, आना चाहिए। ये ये बात है। हाँ लेकिन जो गलत किया है उसको उसको भी सबक सिखाना चाहिए, ये भी है। नेक्स्ट है आई होप कि हम आंसर कर पाए होंगे Pavneet ji. Thank you so much next question है आरती कुंडले पिंगले, आरती जी के तरफ़ से कि आप मोंटी जी के साथ वीडियोस क्यों नहीं बनाते? हमें पसंद है साथ में वीडियोस फ्रॉम पूना। आरती जी आ, क्या है ना कि अभी वो वो भी बिज़ी रहते हैं मोंटी भी बिज़ी रहते हैं क्योंकि उनका एक फैमिली रांची में भी है तो वो उनको दोनों तरफ़ भी देखना पड़ता है और वो उनका कंटेंट वगैरह क्या है आप लोग को पता है कि वो सेकेंड हैंड कार बाइक वगैरह का वीडियोस ज़्यादा बनाते हैं वही सब उनका कंटेंट है। तो वो तो मेरे दोस्त हैं तो मेरे वीडियोस में वो दिख जाते हैं तो ये सारा कुछ है। और अगर ऐसा है आप लोग को देखना पसंद है तो हम ज़रूर से हम लोग जब भी मिलते जुलते हैं तो फिर हम वीडियो तो बनाते ही है। तो बिल्कुल बनाएँगे वीडियो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है शिवांग सिंह नाइन्टी के तरफ़ से, नाइनटीन के तरफ़ से। और दीदू आप मेरे से कब मिलेंगी? मुझे आपसे मिलना है प्लीज़। शिवांग जी आप हैं कहाँ से हमको नहीं पता। और जब भी मिलने का होगा मतलब जब भी ऐसा कुछ बनेगा, साइत संजोग मतलब जब भी होगा मिलने का तो मिल ही लेंगे। और ऐसे भी हमको भी सबसे मिलके बहुत खुशी होता है। हम खुद भी चाहते हैं सबसे मिलना, बस। नेक्स्ट क्वेश्चन है संजीत कुमार कुशवाहा के तरफ़ से। संजीत जी पूछते हैं जस्ट आस्किंग विथ रिस्पेक्ट एक आदमी गलत होता है तो सब गलत नहीं होते, आप लाइफ टाइम अकेले कैसे रहोगे? संजीत जी आपका कहना सही है कि एक आदमी गलत है तो सब आदमी गलत नहीं है। आ, हम सबको गलत नहीं बोलते यार, बहुत ऐसे जेंट्स मेंबर भी हैं, ऐसे बॉयज़ भी हैं जो सफ़र करते हैं रियल लाइफ में, हम देखे ऐसे लोग को भी। लेकिन क्या होता है ना कि एक इंसान को जब आप एकदम शिद्दत से चाहते हैं, मन से चाहते हैं, जब वो इंसान आपको आपके साथ ऐसा करता है ना, तो फिर दोबारा किसी पे भी ट्रस्ट करना ना बहुत मुश्किल हो जाता है, बहुत मुश्किल। और ऐसा नहीं है, सेकंड चांस देना चाहिए खुद के लाइफ को, बिल्कुल देना चाहिए, लेकिन थोड़ा सोच समझ के, क्योंकि पहली बार में जब इतना बड़ा धोखा मिला होता है तो दूसरे बार आदमी को थोड़ा सोच समझ के कदम उठाना चाहिए, मेरा ये मानना है। तो आगे का देखा जाएगा, जो होगा बढ़िया होगा। <laughs> तो नेक्स्ट क्वेश्चन है गीतिका जी के तरफ से, गीतिका सिक्स टू डबल एट की तरफ से, क्या आपके हस्बैंड ने कभी आपसे प्यार नहीं किया? प्लीज़ मेरे क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दीजिएगा।
गीतिका जी, हम नहीं पता वो किए कि नहीं किए, और क्योंकि अब जैसे हमको पता चलता है कि उनके समाज में, अग्रवाल समाज में लड़की का कमी है उसके वजह से वो आ, मेरे से शादी किए। तो नहीं पता ये प्यार था कि क्या था, वो कभी किए कि नहीं किए। अगर जो इंसान ऐसे सही दिल से प्यार किया होता है ना सामने वाले को, तो वो उसको गाली नहीं दे सकता है, मार पीट नहीं कर सकता है, इतना टॉर्चर नहीं कर सकता है और उसको बीच राह में ऐसे छोड़ नहीं सकता है। अगर हम सच में किसी को पसंद कर रहे हैं तो ये मेरा ज़िम्मेदारी बनता है, ये मेरे अंदर होगा कि सामने वाला खुश रहे। उसका खुशी बहुत मायने रखता है। मतलब जिससे आप प्यार करते हैं ना, उसके लिए आप चाहेंगे तो बहुत कुछ कर सकते हैं, ऐसा। तो पता नहीं यार, इसका जवाब हमको भी नहीं पता वो किया कि नहीं किया। अगर किया होता तो शायद इस मोड़ पे लाके छोड़ा नहीं होता, क्योंकि हम अकेले नहीं थे, उसका बच्चा भी था, ये था। खैर लीव it जो भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रीति अमित की तरफ़ से। दी आपको अपनी सिस्टर का सरप्राइज़ पहले ही दिखा दिया। आपने तो अपनी सिस्टर का सरप्राइज़ पहले ही दिखा दिया। आ, नहीं प्रीति जी हम उसका सरप्राइज़ पहले नहीं दिखाए थे। आ, वो वीडियो हम बाद में पोस्ट किए थे एक दिन के बाद जब उसका शाम को जब शाम को उसका रिसेप्शन मतलब उसका पार्टी हो गया था उसके बाद ये वीडियो आया था जिसमें वो ड्रेस था। तो इस चीज़ का हमको भी ख्याल था खैर। <laughs> नेक्स्ट क्वेश्चन है सोनशु जी के तरफ़ से। आ, अच्छा ये लिखती हैं क्वेश्चन नहीं है बस बहुत सारे गुड विशेज हैं for you and for Molly thank you so much Sonshu ji thank और अच्छा लगता है आप लोग से ऐसे हम कनेक्टेड है बहुत अच्छा लगता है यार कि कोई है मेरे लाइफ में। मतलब आप लोग हैं मेरे लिए मेरे सब्सक्राइबर्स का होना मेरे लाइफ में बहुत मायने रखता है बहुत। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कृति वर्मा नाइन फोर सेवन के सेवन ज़ीरो की तरफ़ से। आपकी क्यूटनेस का राज क्या है दी? शायद मौली बाबू। आ, वो तो हमको नहीं पता लेकिन मेरे पेरेंट्स ही होंगे ना यार। <laughs> मेरे पेरेंट्स ही होंगे ना तभी तो हम क्यूट है। और मेरे साथ मेरे बहुत अच्छे अच्छे सब्सक्राइबर्स है बहुत क्यूट क्यूट बहुत प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स हैं। आप लोग सब लोग भी बहुत प्यारे बहुत क्यूट है। तभी और भी हम खुश रहते हैं मेरे गाल एकदम गुलाबी हुआ रहता है कि मेरे पास बहुत अच्छे अच्छे सब्सक्राइबर्स है। इसी का रहता है और क्या रहेगा। और मौली क्यूट है क्योंकि हम क्यूट है इसलिए मौली क्यूट है। <laughs> तो क्वेश्चंस फ़िलहाल इतना ही था। I hope कि हम सबका आंसर कर पाए हो। और फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतने ही गाइज़ हम चले वीडियो को एडिट करके पोस्ट करने। और thank you thank you so much ऐसे ही कनेक्टेड रहिएगा, जुड़े रहिएगा और अपना एकदम भर भर के प्यार दीजिएगा। So thank you so much for watching और ये ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोग क्या सोचते हैं कि वो बंदा क्यों नहीं डाइवोर्स दे रहा है? मतलब क्यों डाइवोर्स नहीं फ़ाइल कर रहा है? इसमें आप लोग का क्या ओपिनियन है? क्योंकि हमको तो समझ में नहीं आ रहा है यार। नहीं आ रहा है समझ में। खैर, फ़िलहाल इस वीडियो को करते हैं एंड। मिलते हैं नेक्स्ट VLOG में। चैनल पे नए होंगे सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक तो करना ही करना है। तो बाय बाय टेक केयर।
देखिए गाइस आप ये चॉकलेट बेच रहे थे ना अच्छा लगा चॉकलेट खा के।
अच्छा लगा चॉकलेट खा के? ठीक है।